Hello everyone, welcome back to my channel. आज की वीडियो में हम लोग मई मंथ का सेकंड वीक की करंट अफेयर्स कवर करेंगे। ओके, तो इसकी पीडीएफ की अगर नीड है किसी को तो वो साइट पे जाइए, साइट पे जाके आप लोगों को पता चल जाएगा और साइट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। अगर वहाँ से कोई आपको समझ में नहीं आता है, पूरी मंथली पीडीएफ ही मिलेगी, इस तरीके से नहीं मिलेगी वीकली। दूसरी चीज़ नहीं समझ में आता है तो इस नंबर पर आप कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हो। ठीक है, स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। विश्व थैलेसीमिया दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन हैं चार मई, पाँच मई, छः मई या फिर आठ मई को। तो यह आठ मई को मनाया जाता है। Option number D is correct. दुनिया भर में आठ मई को विश्व थैलेसीमिया दिवस का आयोजन किया जाता है। अगर बात करें 2021 के थीम की, क्योंकि थीम कई बार पूछा जाता है और ऊपर से ये बहुत कम पूछा जाएगा कि कब ये दिवस मनाया जाता है, लेकिन पूछा जाएगा कि इस बार इसकी थीम क्या रही है। Addressing health inequality across the global thalassemia community. ठीक है, तो ये इसकी थीम याद रखनी है आप लोगों को। नेक्स्ट है, हाल ही में किसने पुदुचेरी के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ग्रहण की है? ऑप्शंस हैं एम स्वामीनाथन, पलानी स्वामी, पी विजयन या फिर N Rangasamy. Correct answer is N Rangasamy, option number D is correct. Akhil Bharatiya N R Congress के संस्थापक एन रंगासामी ने सात मई 2021 को रिकॉर्ड 2021 को चौथी बार केंद्र शासित प्रदेश पुडुचेरी के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली है। प्रश्न यहाँ से बन सकता है कि कौन सी बार ली है। ठीक है, इनका नाम तो याद रखना ही है, बाकी क्वेश्चन यहीं से बनेगा कि कौन सी बार ये मुख्यमंत्री बने हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में कहाँ जी ट्वेंटी पर्यटन मंत्रियों की बैठक आयोजित की गई है? ऑप्शंस हैं इटली में, स्पेन में, भारत में या फिर जर्मनी में। तो इसकी जो बैठक हुई है वह इटली में हुई है। Option number D, sorry option number A is correct. केंद्रीय पर्यटन और संस्कृति राज्य मंत्री प्रहलाद सिंह पटेल ने चार मई 2021 को इटली में आयोजित जी ट्वेंटी पर्यटन मंत्रियों की बैठक में भाग लिया है। इंडिया को किसने रिप्रेजेंट किया है, ये चीज़ याद रखना। ठीक है, विश्व प्रभावी पक्षी दिवस 2021 कब मनाया गया है? प्रवासी पक्षी दिवस, सॉरी, सात मई को, आठ मई को, नौ मई को या फिर दस मई को। यह मनाया गया है आपका आठ मई को, यानी ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। आठ मई को विश्व भर में विश्व प्रवासी पक्षी दिवस मनाया जाता है। इस बार के विश्व प्रवासी पक्षी दिवस 2021 की जो थीम है sing fly soar like a bird. ठीक है, तो याद रखना इसको। ध्यान देने की बात यह है कि यह दिवस वर्ष में दो बार मनाया जाता है। एक बार मई में मनाया जाता है और एक बार अक्टूबर महीने के, यानी कि एक सेकंड सुनिए ध्यान से, ये कब मनाया जाता है? मई और अक्टूबर दोनों ही महीने के दूसरे शनिवार को मनाया जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखना। नेक्स्ट है, किस देश ने 12 से 15 साल के बच्चों के लिए फाइज़र कंपनी की वैक्सीन को मंजूरी दे दी है? ऑप्शन है इटली, ब्राज़ील, कनाडा या फिर भारत। तो यह दी है कनाडा को, कनाडा ने दिया, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। कोरोना संकट के बीच कनाडा के स्वास्थ्य स्वास्थ्य विभाग ने 12 से 15 साल के बच्चों के लिए फाइज़र कंपनी की वैक्सीन को मंजूरी दे दी है। इसी के साथ फाइज़र की वैक्सीन बच्चों के लिए अप्रूवल पाने वाली दुनिया की पहली कोरोना वैक्सीन बन गई है, ठीक है। हाल ही में किसके पूर्व निजी सचिव वी कल्याणम का निधन हो गया? ऑप्शन है जवाहरलाल नेहरू, सरदार पटेल, सुभाष चंद्र बोस या फिर महात्मा गांधी। इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। आंसर जो है महात्मा गांधी है, option number D is correct. Mahatma Gandhi के पूर्व निजी सचिव वी कल्याणम का निधन हो गया है। वह 1943 से 1948 तक गांधी जी के निजी सचिव रहे थे। जब महात्मा गांधी की हत्या कर दी गई थी उस टाइम की बात हो रही है, ठीक है। हाल ही में किस देश ने एक खुराक वाली corona vaccine, single dose vaccine कह सकते हो, का निर्माण किया है? ऑप्शन है यूएसए, ब्रिटेन, रूस या फिर भारत। करेक्ट आंसर इज रूस, ऑप्शन नंबर सी is correct. रूस ने एक खुराक वाली वैक्सीन यानी कि सिंगल डोज वैक्सीन जिसका नाम है स्पुतनिक लाइट को इस्तेमाल के लिए मंजूरी दी है। ये वैक्सीन बहुत ज़्यादा चर्चित है और प्रश्न पूछा जा सकता है इससे। सीनोफार्म किस देश की कोरोना वैक्सीन है? भारत की, जापान की, चीन की या फिर या फिर किसकी? आंसर तो ऊपर ही दे दिया गया, लेकिन फिर भी ऑप्शन बता दी, कनाडा की। चीन की वैक्सीन है ये, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। हाल ही में विश्व स्वास्थ्य संगठन ने चीन में निर्मित Sinopharm Covid vaccine nineteen sorry Covid nineteen vaccine को आपातकालीन उपयोग के लिए सूचीबद्ध किया है, जिसका अर्थ है कि अब इस वैक्सीन का प्रयोग दुनिया भर में टीकाकरण अभियानों में किया जा सकता है। सिनोफार्म विश्व स्वास्थ्य संगठन का समर्थन प्राप्त करने वाली पहली गैर पश्चिमी वैक्सीन है। हाल ही में जी सेवन देशों के विदेश मंत्रियों की बैठक कहाँ संपन्न हुई है? पेरिस में, न्यूयॉर्क में, केप टाउन में या फिर लंदन में? So correct answer is Cape Town में, option number D is correct. नहीं नहीं, आ, एक सेकेंड, जी सेवन देशों के विदेश मंत्रियों की बैठक कहाँ संपन्न हुई है? यह बैठक संपन्न हुई है लंदन में। डी करेक्ट है, लेकिन लंदन में, मैंने केप टाउन बोल दिया था। हाल ही में ग्रुप ऑफ सेवन, जिसको जी सेवन बोलते हैं शॉर्ट में, जिसमें सात देश कौन से कौन से हैं वो भी याद कर लीजिए, America, Britain, Canada, France, Germany, Italy और जापान के विदेश मंत्रियों की बैठक लंदन यानी ब्रिटेन में संपन्न हुई है।
और ध्यान देने की बात यह है कि सैंतालीसवां जी सेवन शिखर सम्मेलन जून 2021 में यूनाइटेड किंगडम की मेज़बानी में किया जाएगा। फ्यूचर में क्या क्या होना है, कौन सी कॉन्फ्रेंस कहाँ पर होगी, उसकी अध्यक्षता कौन करेगा, कौन से नंबर की वह होगी, तो ये प्रश्न भी बन जाते हैं। तो ये वाला फैक्ट आप लोगों को याद रखना है। किसने अप्रैल 2021 के लिए ICC player of the month का खिताब जीता है? ऑप्शंस हैं विराट कोहली, डेविड वार्नर, बाबर आजम या फिर भुवनेश्वर कुमार। करेक्ट आंसर है आपका Babar Azam, option number C is correct. Pakistani कप्तान बाबा बाबर आजम को दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ हाल ही में हुई श्रृंखला के सभी प्रारूपों में उनके लगातार और शानदार प्रदर्शन के लिए अप्रैल 2021 के लिए ICC men's player of the month का खिताब दिया गया है। ऑस्ट्रेलियाई महिलाओं की टीम के विकेट कीपर बल्लेबाज एलिसा हीली को भी अप्रैल माह के दौरान उसके उनके अविश्वसनीय प्रदर्शन के लिए ICC women of the month से भी सम्मानित किया गया है। दोनों के नाम याद रखने हैं, महिला के भी पुरुष के भी। राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस कब मनाया जाता है? दस मई को, ग्यारह मई को, बारह मई को या फिर तेरह मई को? करेक्ट आंसर है आपका ग्यारह मई को। ग्यारहवां ही क्वेश्चन है, option number B is correct. ठीक है, भारत में 11 मई को राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस मनाया जाता है। इस दिन राजस्थान में भारतीय सेना की पोखरण टेस्ट रेंज में शक्ति वन परमाणु मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया था। वर्ष 2021 की थीम जो है इसकी, एक सतत भविष्य के लिए विज्ञान और प्रौद्योगिकी। आप ये मत सोचिए कि थीम केवल डेज़ की ही हो सकती है, कोई भी डे सेलिब्रेट किया जा रहा है उसकी थीम हो सकती है। कई बार अभ्यास की भी थीम होती है, कई बार कॉन्फ्रेंस की भी थीम होती है, तो सारी ही थीम्स को ज़रूर याद रखा करिए। नेपाल के कामी रीता ने कौन सी वीं बार एवरेस्ट फतेह कर रिकॉर्ड कायम किया है? बीसवीं बार, तेईसवीं बार, पच्चीसवीं बार या फिर सत्ताईसवीं बार? तो यह जो रिकॉर्ड बनाया है उन्होंने पच्चीसवीं बार बनाया, ऑप्शन नंबर सी। नाम जरूर याद रखना उनका। नेपाली पर्वतारोही कामी रीता कामी रीता ने दुनिया की सबसे ऊंची चोटी के सबसे अधिक आरोहियों के लिए अपना ही रिकॉर्ड तोड़ते हुए पच्चीसवीं बार माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई की है। हिमंता बिस्वा शर्मा किस राज्य के नए मुख्यमंत्री बने हैं? त्रिपुरा के, मेघालय के, असम के या फिर मणिपुर के? तो यह बने हैं असम के, option number C is correct. Himanta Biswa Sarma को आठवीं बार, एक सेकेंड, सॉरी, आठ मई 2021 को असम के पंद्रहवें मुख्यमंत्री के रूप में नामित किया गया है। वह सर्बानंद सोनोवाल की जगह लेंगे। वह 10 मई 2021 को कार्यभार संभालेंगे। प्रश्न कहाँ से बनेगा वो बता देती हूँ। पहला तो उनका नाम क्या है ये तो आपको याद रख, रखना ही है। पंद्रहवें बने हैं और किसकी जगह ली है ये याद रखना है। हाल ही में डीआरडीओ द्वारा विकसित किस एंटी कोविड नाइन्टीन चिकित्सकीय दवा को drug controller general of India द्वारा आपातकालीन स्वीकृति प्रदान की गई है? ऑप्शंस हैं Two A C, two B C, two D G या फिर two D G D C. Correct answer जो है वो आपका two D G, option number C is correct. DRDO द्वारा विकसित एक एंटी कोविड नाइन्टीन चिकित्सकीय दवा जिसे ड्रग टू डीऑक्सी, ठीक है, टू डी जी कहा जाता है। एक सेकंड, कुछ गड़बड़ हुई है, मैंने करेक्ट आंसर मैंने डी सी बताया था और डी जी बताया था, कंफ्यूजन है। वेल ठीक है, मैंने सी ही बताया था आंसर, ठीक है। तो ये जो दवा है इसको देश में कोरोना वायरस रोगियों के लिए drug controller general of India द्वारा इंडिया द्वारा आपातकालीन स्वीकृति प्रदान की गई है। नेक्स्ट है, हाल ही में कोविड नाइन्टीन से संक्रमित कई रोगियों को किस कवक का संक्रमण देखा जा रहा है रोगियों में? तो नीचे नाम दिए गए हैं कवक के, म्यूकर माइकोसिस या फिर कोप्रोफिल्स, राइजोपस या फिर पेनिसिलियम। करेक्ट आंसर आपका जो है, आई होप आप सभी को पता होगा, option number A is correct. Covid nineteen से संक्रमित कई रोगियों में म्यूकर माइकोसिस नामक कवक का संक्रमण देखा जा रहा है, जिसे ब्लैक फंगस के नाम से भी जाना जाता है। यह एक गंभीर लेकिन दुर्लभ कवक संक्रमण है। यह म्यूकर माइसिटिस नामक फफूंद के कारण होता है जो पर्यावरण में प्रचुर मात्रा में मौजूद है। बाकी इसके ऊपर स्पेशल टॉपिक आ जाएगा Playlist में, तो वो आप देख लीजिए। हालांकि नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, पाकिस्तान में प्रशासनिक अफसर बनने वाली पहली हिंदू महिला का नाम। ऑप्शन है कृष्णा दास, अंजलि शर्मा, सना रामचंद्र या फिर नित्या मेहता। तो जो हिंदू महिला हैं वो सना रामचंद्र हैं, option number C is correct. Pakistan में पहली बार एक हिंदू युवती प्रशासनिक सेवा, यानी कि जैसे हमारे इंडिया में आईएएस है ना, इस तरीके से वहाँ पर भी जो वहाँ की जो प्रशासनिक सेवा है उसमें चुनी गई हैं, वे सहायक आयुक्त असिस्टेंट कमिश्नर बनी हैं। उनका नाम सना रामचंद्र। कितनी बड़ी बात है वहाँ पर अगर हिंदू महिला को चुना गया है तो। नॉर्मल है वैसे, कोई वो नहीं है, लेकिन वहाँ के लोगों के लिए बड़ी बात होगी। हाल ही में किसने Dost for life mobile app launch किया है? एनसीईआरटी, नीति आयोग, सीबीएसई या फिर शिक्षा मंत्रालय। यह ऐप लॉन्च किया है आपका सीबीएसई ने, option number C is correct. केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई ने छात्रों और अभिभावकों के लिए एक नया मोबाइल ऐप लॉन्च किया है। नया ऐप है दोस्त फॉर लाइफ। सीबीएसई से संबद्ध स्कूलों के छात्रों और अभिभावकों के लिए एक विशेष विशेष मनोवैज्ञानिक परामर्श ऐप है। हाल ही में किसने चौदहवें नासा प्रशासक के रूप में शपथ ली है? Nick Bilton, Bill Nelson, नेक्स्ट क्या है? आंसर दिख गया, एरिक जॉनसन या फिर इयान ग्रेन। बी है करेक्ट आंसर। पूर्व सीनेटर बिल नेल्सन ने चौदहवें नासा प्रशासक के रूप में शपथ ली है। ठीक है, हाल ही में किस भारतीय मूल के विशेषज्ञ को प्रतिष्ठित राष्ट्रीय विज्ञान अकादमी के लिए चुना गया है? अरुण गोविल को, निरंजन शाह को, शंकर घोष को या फिर अनिल कान्हरे को? आंसर जो करेक्ट आंसर है वह है शंकर घोष को। Option number C is correct. भारतीय मूल के एक इम्यूनोलॉजिस्ट शंकर घोष को उनके मूल शोध में उनकी प्रतिष्ठित और निरंतर उपलब्धियों की मान्यता के लिए अमेरिका की प्रतिष्ठित राष्ट्रीय विज्ञान अकादमी के लिए चुना गया है। अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस कब मनाया जाता है? ग्यारह मई, बारह मई, तेरह मई या फिर चौदह मई? यह मनाया जाता है, सभी को पता होगा ये तो बारह मई को इम्पोर्टेंट है, पूछा जाता है। विश्व भर में बारह मई को अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस मनाया जाता है। इस दिवस का आयोजन मुख्य रूप से आधुनिक नर्सिंग की जनक फ्लोरेंस नाइटिंगेल की याद में किया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस 2021 की theme nurse a voice to lead a vision for future health care है। थीम जरूर याद रखिएगा। हाल ही में किसको भारतीय रिजर्व बैंक का कार्यकारी निदेशक नियुक्त किया गया है? रमेश महाजन, अनिल गोस्वामी, जोस जे कट्टूर हैं, Jose J Kattoor, Shrinate Bajaj. Correct answer is यही है correct answer, Kattoor, option number C. हाल ही में जोस जे कट्टूर को भारतीय रिजर्व बैंक का कार्यकारी निदेशक नियुक्त किया गया है। हाल ही में किसने पहले निजी अंतरिक्ष यात्री मिशन हेतु समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शंस हैं नासा, एक्सियोम स्पेस, दोनों या फिर केवल एक्स, सॉरी स्पेस एक्स, दोनों ही हैं। नासा प्लस एक्सियोम स्पेस। अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा और निजी अंतरिक्ष कंपनी एक्सियोम स्पेस ने हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्पेस स्टेशन में पहली पहले निजी अंतरिक्ष यानी मिशन हेतु, अंतरिक्ष यात्री मिशन हेतु समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। एक्सियोम मिशन वन के रूप में नामित नामित इस उड़ान को नासा के फ्लोरिडा स्थित कैनेडी स्पेस सेंटर से लॉन्च किया जाएगा। कहाँ से लॉन्च किया जाएगा, इंपॉर्टेंट है। मिशन में शामिल अंतरिक्ष यात्री को अंतर्राष्ट्रीय स्पेस स्टेशन में कुल आठ दिन बिताने का अवसर मिलेगा। Drugs controller general of India ने भारत में बच्चों के लिए किस कोरोना वैक्सीन का परीक्षण करने हेतु मंजूरी दी है? कोविशील्ड, कोवैक्सीन, उपरोक्त दोनों या फिर उपरोक्त में से कोई भी नहीं? दोनों की दी है क्या? केवल कोविशील्ड है, option number B. Drugs controller controller general of India ने भारत बायोटेक को बच्चों में कोवैक्सीन का परीक्षण करने हेतु मंजूरी दी है। कौन जल जीवन मिशन के अंतर्गत प्रत्येक ग्रामीण घर को जल, ग्रामीण घर को नल द्वारा जल आपूर्ति प्रदान करने वाला चौथा राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश बन गया है? असम है, लक्षद्वीप है, दिल्ली है या फिर पुडुचेरी है? Correct answer is Puducherry, option number D is correct. हाल ही में गोवा, तेलंगाना तथा अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के बाद केंद्र शासित प्रदेश पुडुचेरी जल जीवन मिशन के अंतर्गत प्रत्येक ग्रामीण घर को नल द्वारा जल आपूर्ति प्रदान करने वाला चौथा राज्य या फिर यूटी कह सकते हो बन गया है। ब्रिक्स रोजगार कार्यक्रम रोजगार कार्य समूह की पहली बैठक किसकी अध्यक्षता में आयोजित की गई है? ब्रिटेन, दक्षिण अफ्रीका, ब्रिटेन है, दक्षिण अफ्रीका है या फिर आंसर नहीं दिखना चाहिए इस बार, भारत है या फिर ब्राज़ील है, इंडिया है। ब्रिक्स रोजगार कार्य समूह की पहली वीडियो पहली बैठक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से आयोजित की गई है। यह बैठक भारत की अध्यक्षता में आयोजित की गई थी, जिसने 2021 में ब्रिक्स प्रेसिडेंसी संभाली है। बैठक की अध्यक्षता भारत की ओर से श्रम और रोजगार के सचिव श्री अपूर्व चंद्र ने की है। ठीक है, तो इंडिया को किसने रिप्रेजेंट किया ये याद रखना है। विश्व बैंक रिपोर्ट के अनुसार कौन सा देश 2020 में प्रेषण का सबसे बड़ा प्राप्तकर्ता है? भारत है, चीन है, यूएसए या फिर यूएई है? Tell me the correct answer. आपका इंडिया, ऑप्शन नंबर ए। विश्व बैंक द्वारा जारी migration of development brief report के अकॉर्डिंग 2020 में भारत प्रेषण का सबसे बड़ा प्राप्तकर्ता रहा है। भारत 2008 के बाद से प्रेषण का सबसे बड़ा प्राप्तकर्ता रहा है। कंटिन्यू। ओके, साल 2020 के शीर्ष पांच प्रेषण प्राप्तकर्ता देश प्राप्तकर्ता देश जो वो ये हैं। वर्तमान अमेरिकी डॉलर में भारत, चीन, मैक्सिको, फिलीपींस और मिस्र हैं, जबकि साल 2020 में सबसे अधिक पैसे भेजने वाला देश संयुक्त राज्य अमेरिका था। हाल ही में किसको संयुक्त राष्ट्र का नया ह्यूमैनिटेरियन प्रयुक्त प्रमुख नियुक्त किया गया है? Alan George, Mike Adam, Chris Harris, Martin Griffiths. Correct answer Martin Griffiths, option number D. दिग्गज ब्रिटिश राजनयिक मार्टिन ग्रिफिथ्स को पाँच साल की अवधि के लिए संयुक्त राष्ट्र कार्यालय में मानवीय मामलों के समन्वय का नया प्रमुख नियुक्त किया गया है। वह मार्क लोवॉक की जगह लेंगे। किसकी जगह लेंगे? इम्पोर्टेंट है। अटलांटिक को पार करने वाला दुनिया का पहला मानव रहित पोत का नाम क्या है? ठीक है, तो ऑप्शंस हैं अटलांटिक 200, वाटरवे 200 400 या फिर मे फ्लावर 400 या फिर उपरोक्त में से कोई भी नहीं। Correct answer is Mayflower, option number C is correct.
मे फ्लावर 400 अटलांटिक को पार करने वाला दुनिया का पहला मानव रहित पोत है, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसे आईबीएम के सहयोग से समुद्री अनुसंधान संगठन प्रो मेयर द्वारा बनाया गया है। यह आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और सोलर पैनल के माध्यम से सूर्य की ऊर्जा संचालित, ऊर्जा द्वारा संचालित होता है। किसको विश्व खाद्य पुरस्कार 2021 दिया गया है? किरण माथुर को, कविता बजाज को, डॉक्टर शकुंतला हर, हरक सिंह थिलस्टेट को या फिर अंजुल जैन को? करेक्ट आंसर है डॉक्टर शकुंतला हरक सिंह थिलस्टेट को, option number C is correct. हाल ही में भारतीय मूल की डॉक्टर शकुंतला को विश्व खाद्य पुरस्कार 2021 दिया गया है। डॉक्टर शकुंतला हरक सिंह थिलस्टेट को जलीय कृषि और खाद्य प्रणालियों पर कार्य करने हेतु विश्व खाद्य पुरस्कार 2021 दिया गया है। डॉक्टर शकुंतला हरक सिंह थिलस्टेट भारतीय मूल की एक वैश्विक पोषण विशेषज्ञ हैं। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। चीनी rocket Long March five B Y two अपने मार्ग से अनियंत्रित होकर किस देश के निकट गिरा है? श्रीलंका, जापान, इंडोनेशिया या फिर मालदीव? कहाँ गिर गया? Maldives. Long March five B Y two एक चीनी रॉकेट है। इस रॉकेट का उपयोग चीन अंतरिक्ष में अपने स्पेस स्टेशन के निर्माण हेतु कर रहा है। हालांकि Long March five B Y two rocket अपने मार्ग से अनियंत्रित हो गया था और चीन के कंट्रोल से बाहर हो गया था। यही कारण है कि इस रॉकेट का मलबा मालदीव के उत्तर में हिंद महासागर में गिरा है। थर्टी क्वेश्चंस थे आज के इसके Weekly CurrentAffairs में, सो कंप्लीट हो चुके हैं वो तीसों क्वेश्चंस। ठीक है, सेकेंड वीक की CurrentAffairs थी। सो ओके, पीडीएफ की नीड है तो मैंने आपको बता दिया किस तरीके से आप लोगों को पीडीएफ मिलेगी। बाकी तो और कुछ नहीं है। Thank you so much for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।